कि दस मार्क जो है ना यह मैं आज आपको गिफ्ट में देने वालों सच्ची में बता रहा हूं दस मार्क गिफ्ट में दूंगा अगर आपने थोरे देर मन लगा के इस वीडियो को अच्छे से देख लिये तो भाई में ट्रस्ट मी पूरा मजा जाएगा आपको एकदम मजा जाएगा ठीक है दस मार्क आपके हाथ में रहेगा आपको परना नहीं होगा यहीं पे आप लर्ण करके रिवाइज भी कर पाऊगे समझ में आ रहा है आपके दिल और दिमाग में बैठ जाएगा सब कुछ तो इसी के साथ हम लोग शुरू करने वाले हैं आज का ब्यूटि अच्छा तो सबसे पहले चाप्टर यह हम यही करने वाले हैं यह क्या है मैं एक बैसिक सब बैक्राउंड दे दे दा हूँ जितने भी स्टूडेंस है जिन्होंने कभी परहा ही नहीं है यह लीगल फ्रेमवर्क गवर्निंग कंपनी सेकेटरी उनको पता लग जाए मैक्सिम इल कर ओंगो अपको टेलिएग्रैम पे तो टेलिएग्रैम पे जाके नोस डाउनोड कर लीना है शाम तक छैन возь अलों से मैं रिखा है वह भी मैंने आपको धूल दूँगा टेलिग्राम पे तो आप अराम से डाउनोड कर पाओगे कोई टेंशन वाली बात नहीं है ठीक है तो सबसे पहले जिमनों स्टार्ट करेंगे गरन करने के लिए कोई framework तो चाहिए होगा ना कि याऔर यह company secretary सही काम कर रहे है कि नहीं यह कैसे पता लगेगा और अगर गलत काम कर तो punish कौन करेगा पुलीस करेगा पुलीस तो करेगा हाँ जी अरे यार इंडिया का law जो है वो तो करेगा लेकिन in case of in criminal cases राइट लेकिन उसके अलावा भी एक company secretary को बहुत सारे legal frameworks के अंदर रहके काम करना परता है तो वो सारे legal frameworks यहाँ पर मैं बताऊंगा for example मैं एक छोटा सा shortcut बता दू कि यार अगर आप आलू बेच रहे हो ठेले में ठेला लगाके तो at that same time you can't be a company secretary ठेक है यह सीधा बात नो बकवास तो यह मैंने example आपको दिया यह यहाँ पर है सीधा बात है यह यहाँ पर है हाँ जी कि यार यह company secretary जो है भी प्रोवाइड इस सर्विसेंस और सर्विसेंस में यह सर्विसेंस में यह यह सर्विसेंस हम लोग प्रोवाइड करते नहीं ऐसा आप कभी नहीं देख पाऊगे क्योंकि legal framework कहता है कि आप प्रोमोट नहीं कर सकते आपके profession को प्रोमोट नहीं कर सकते अद्वर्टीजमेंट इस नौट अलावड अट ठीक है तो ऐसे बहुत सारी चीज़े हैं जो आपको जानना होगा प्रोमोट करते हैं कंसेप्ट नमबर वन के साथ ठीक है तो सबसे पहला कंसेप्ट अगर करना है तो इस यू वांट तो कंप्लेंट अगेंस्ट कंपनी सेकेटरी आप किसके पास करोगे तो उसने जो है आपके साथ धोका किया है या फिर कुछ भी किया हो तो ये कंप्लेंट कहां पे जाएगा या फिर लीगल फ्रेमवर्क के बाहर जाके जो है कंपनी सेकेटरी काम कर रहा है तो इसका कंप्लेंट अब करोगे किसको हाजी NCLT को करोगे नहीं उसके लिए देखो कंप्लेंट अगेंस्टा मेंबर मेंबर कौन है ICSI का मेंबर ICSI का मेंबर ही एक कंपणी सेकेटरी है एक CS ही बन सकता है ICSI का मेंबर और दूसरा तो नहीं बन सकता कोई प्रधान मंद्री बन सकते है, ICS IKUM मेंबर नहीं बन सकते, क्योंकि वो CS नहीं है, सीधी बात, तो देखो, Disciplinary Direct Rate रहता है, कौन रहता है, Disciplinary Direct Rate, Disciplinary Direct Rate रहता है, इनको आप कंप्लेन करोगे, इसके अंदर भी दो Divisions है, समझना, इसके अंदर भी दो Divisions है, आप कंप्लेन करोगे, Disciplinary Direct Rate को, अब Disciplinary Direct Rate क्या करेगा, देखेगा, कि यार ये Schedule 1 का Miscunduct है, या फिर Schedule 2 का Miscunduct है, दो प्रकार के Schedules है, भाई मेरे, Schedule 1 and Schedule 2, ठीक है, Miscunduct अगर Schedule 1 में हुआ है, तो इसका जो है, देखा देखी, और मतलब इसका scrutinization दूसरा करेगा, अगर Miscunduct in Schedule 2 हुआ है, या फिर बोट, मतलब कोई ऐसा काम आपने किया है, जो कि Schedule 1 में आता है, और Schedule 2 में भी आता है, तब भी ये Schedule 2 के अंदर ही आ जाएगा, अगर Schedule 1 का आपने कोई Crime किया है, तो वो आएगा Board of Discipline, Board of Discipline आपको सजा सुनाएगा, और अगर आपका Schedule 1, Schedule 2 दोनों एक साथ किया है, या फिर आपने सिर्फ Schedule 2 ही किया हूँ, तो आपका जाएगा Disciplinary Committee के पास, और Board of Discipline आपका Case देखेगा, for Schedule 1, and Disciplinary Committee Case देखेगा, for Schedule 2, सीधी बात नो बखवास, एक दम ब्यूटुफुल, ठीक है न, अच्छा, अब ये Board of Discipline जो है करेगा क्या आपके साथ, सर इज़द उतार देगा, हाँ जी, आपका इज़द उतारेगा, नमबर पहला बात है कि, रेपरेमेंट करेगा, the member, रेपरेमेंट करना, मतलब इज़द उतार देना, डाट देना, ठीक है, अब देखो, एक क्याबिन रहेगा, ठीक है, उसमें बहुत सारी लोग बैठेंगे, Board of Discipline बैठेंगे, उसके बाद आपका फैसल होगा, अब वहाँ पे आपको, जो है, राट देगा आपको, या तो आपका नाम हटा देगा, members से, members का जो list है, उससे नाम हटा देगा, तीन महीने के लिए, तुसरे इसमें क्या बराबात है, नाम हटाने से क्या हो जाएगा, या अगर आपका नाम हटा दिया गया, तीन महीने के लिए, तो आप तीन महीने के लि नहीं, तीन महिने के लिए आपको suspend किया गया है, समझ में आ रहा है, या फिर आपके उपर fine लगा देगा, जो कि एक लाख रुपेय तक जा सकता है, ये कर सकता है board of discipline, अब आते है, disciplinary committee में, disciplinary committee क्या करेगा, पहली बात तो reprimand कर देगा, data देगा member को, दूसरी बात, remove कर देग name of the member, up to permanently, ये power है, disciplinary committee के पास, permanently remove कर सकता है, permanently remove कर सकता है, क्या बताइए न, permanently remove कर सकता है, आपका नाम, from the members, मतलब आपको permanently suspend किया जा सकता है, ये मतलब आपको समझ में आ रहा है, बहुत बरी बात है, या तो fine लगा देगा, पांच लाक रुपेय तक का fine लगा देगा, के जो crimes है न, वो जादा severe crimes नहीं है, लेकिन schedule 2 के जो crimes है, बहुत severe crimes है, तो इससे आपको पता लग रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये examination में, तीन मार का minimum मैं बता रहा हूं, या तो 5 मार का, पूछा जा सकता है, तो इसको बहुत बहुत अच्छे से कर लेना है, ठीक तो ये हो जाएगा, board or discipline आपका answer, ठीक है, और ये सारा चीज points आपको लिखना होगा, ठीक है, misconduct under schedule 1, disciplinary direct trade, ये सारा इस प्रकार से आपको लिखना होगा, आपको पूरा-पूरा marks मिल जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सर, बहुत बहुत, अच्छा, अच्छा निकल जाता है, सर, सच्ची में, आपको ना मज़ा आने वाला यहाँ ठीक है, देखो, schedule 1 जो है, schedule 2, schedule 1 को हम लोग divide कर सकते है, चार parts में, एक, दो, तीन, चार, चार parts में हम लोग divide कर सकते है, schedule 1 को, and schedule 2 को हम लोग divide कर सकते हैं, तीन पार्ट में, 1,2, and 3, तो बैस दो क्लाजस टीक है एंड डू में जो पार्ट 1 में 10 पार्ट 2 में है चार रास एंड पार्ट 3 में हैं एक लॉस तो इस चीज़ को आपको याद रखना है यह क्यों याद रखना है मैं आपको बता दूँ अगर आंसर आपका पांच मरका है पकल लो ठीक है तो आपको यह लिखना होगा कि कौन से पार्ट का आपको पूछा गया है ठीक है देखो लिखा तो होगा अब यह जो ग्यारा है कौन से अब जो क्वेशन में पूछा गया है आपको यह कौन से क्लॉस का है यह अगर आपको पता लग जाए एक्जामिनर को बता पाओ कि सर यह तो क्लॉस 3 का था पार्ट 3 का है शेड्यूल 1 का है फिर तो भईए एक्जामिनर का भी मार्च कोटा आप फिर टो भाईया एक मिलीमिटर कभी मार्क्स आपको Ihr deduct नहीं कर सकता मतंब एक परसंड भी मार्क डियर ने कर सकता वो पूरा मार्क्स आपको देना होगा तो इसली मैंने इसको इस प्रकार से लेना है क Kings बनाना मैं आपको बतातू ऑन फोर पार्ट स्ट्रीपार्स इतना तो आप बनाई सकते हो फिर यहाँ पर 11 लिग देना यहाँ पर है ग्यारा यहांपे parenthिए फिर तो पार्टी काürü पार्ट्री का थी सुँ इतना याद रखिपाऊ तब भी आपको आही जाएगा यह चीज ठीक है समझ में आ रहा है को दिक्कत वाली बात नहीं भवाल आगे बढ़ता है अच्छा इसमें कुछ explanation मैं आपको बता दूं यह तो आप बना लोगे यह तो आप बना लोगे ठीक है इसकी नीचे ना और एक दो लाइन लिखना है आपको क्या लिखना है मैं आपको बताता हूं सुनो यह है शिड्यूल वन यह है शिड्यूल टू सिंपल बात पार्थ है वन टू थ्री फोर पार्थ है वन टू थ्री क्लॉसे 11 टू थ्री टू क्लॉसे 11 टैन फोर और वन ठीक है अब सुनो एक चीज यह जो समझ में आ रहा है हाजी देखो एक होता है professional misconduct दूसरा होता है other misconduct professional misconduct मतलब in connection to your profession other misconduct मतलब it is other misconduct which is not primarily connected to your profession ठीक है यह other misconduct और यह है professional misconduct तो हमेशा याद रखना content जो है पार्ट का लास्ट का जो जितने भी content होगा वह हमेशा other misconduct है ठीक है तो other misconduct होगा पार्ट 4 and other misconduct होगा पार्ट 3 बाकी सब professional misconduct है इतना या अप लिख पाओगे examination में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अब थोरा धहरिया रखके थोरा आगे बढ़ते है यह जो professional misconduct है किसके लिए है दो प्रकार के company secretaries होते है एक है company secretary in practice दुसरा है company secretary in service समझ में आ रहा है in practice जो company में काम कर रहा है दुनों का अलग अलग जो है काम करने का तरीका रहता है काम एक ही करता है लेकिन तरीका अलग अलग होता है एंद उसकी उपर regulations अलग अलग है तो इसकी clauses भी अलग अलग होंगे एक चीज याद रखना और एक है और एक है in general in general मतलब general मतलब दोनो company secretary in practice and company secretary in service दोनों मिला कर तो याद रखना एक चीज एक चीज याद रखना हमेशा की कि शिडूल वन का जो पहला clauses and पहला पार्ट रहेगा ना इसमें हमेशा यह जो ग्यारा clauses है सबसे जादा clause ओके अब सुनो हमेशा याद रखना पार्ट वन का जो applicability है वह applicable होगा यह ग्यारा सबसे जादा clauses applicable होगा practice की उपर company secretary in practice की उपर यह 10 clauses सबसे जादा applicable होगा company secretary in practice के उपर वह समझ में आ रहा है यह दो applies सख होगे 10GU and 11GU सबसे जादा clauses आगे वह तो नेकल्षों के उगे से यह इन से क्लिच के लिए है उसके बाद जो next last give हो will इनके ऊपर होंगे कमपनी सेकेटरी इन सर्वीस सिर्फ इसमें आएगा पार्ट टू में आएगा पटिकुलर्ली यहां पे सर्वीस मतलब है पटिकुलर्ली जैनरल में तो सर्वीस प्रैक्टिस दोनों आएगा है ना समझ में आ रहा है तो यह आपको ड्राफ्ट करने कितना यह बाई देखना चार है चार है तिन है फिर ग्यारा दो तीन दो दस चार एक यह आप लाइन याद कर लो यह तो याद करने के जरूरत नहीं है सिर्फ आपको यह और यह याद रखना होगा लास्ट में दो याद रखना होगा बस फिर सिर्फ आप लास्ट में ओम लगा देन की पीछे की portion में आपको लिक डालना ही है so that आप भूलोगी नहीं आपको याद नहीं करना यह चीज़ आपको रट्टा लगा के आपको यह मैंने फिर भी आपको बहुत सारे techniques बता दिया कैसे आपको याद रखना है यह चीज़ ठीक है beautiful है कोई दिकत वाली बात नहीं है बवाल सुनो अब हम लोग शुरू करने वाले है schedule 1 का part 1 schedule 1 का part 1 कहता क्या है schedule 1 का part 1 कहता है की सुनना part 1 part 1 कहता है schedule 1 का part 1 कहता की sir मैं 11 clauses हूँ आपके लिए यहाँ पे मैं 11 clauses हूँ आपके लिए मैं ready हूँ आपके लिए मैं हूँ 11 clauses और यही सारे clauses applicable होंगे company secretary in practice के लिए ठीक है अब सुनों बात यह जो company secretary in practice है इसका सबसे पहला clause क्या रहेगा part 1 का 11 clauses मेरे को बता है सबसे पहला clause क्या रहेगा part 1 का देखो पहले में English में बताऊंगा उसके बाद में Hindi में बताऊंगा सुधर आपका दिल और दिमाग में चब जाए चीज़े ठीक है सबसे पहली बात है को company secretary in practice shall be deemed to be guilty of professional misconduct देखो examination में यह लाइन आपको चिपका डालना है यह लाइन आपको चिपका डालना है किसी भी किसी भी क्लॉज से पूच ले आपको यह लाइन एकदम चिपका डालना है examiner impress हो जाएगा company secretary in practice shall be deemed to be guilty of professional misconduct when देखो सबसे पहला clause है यह allows any person to practice in his name as a company secretary unless such person is also a company secretary in practice and is in partnership or with employed by him मतलब क्या कि यह professional misconduct माना जाएगा अगर आप allow कर रहे हो किसी भी person को practice करने के लिए in his name मतलब उसके नाम से practice करने के लिए नाम से practice करने के लिए as a company secretary unless such person is also a company secretary तो आपने दूसरे बंदे को बोला है वो company secretary है नहीं लेकिन उसको बोला है कि आपका काम कर देने के लिए unless is a company secretary in practice and is in partnership or with employed by him और उसी के साथ साथ आपका partnership में है यह फिर employ किया गया हो है ना आपने एंप्लोई किया हो तो इस चीज को complicated चीज को याद कैसे रखना है सिंबल वाद है भाई मेरे बिरादरी वाले ठीक है बिरादरी वाले इस word को बहुत अच्छे से समझ ले ना बिरादरी अब बिरादरी में कौन कौन आता है वो मैं एक बार बता दूँ आपको बिरादरी में आते हैं यह सारे लोग यह अपने बिरादरी वाले लोग है इंके साहथ आप पार्ट्नेरिय की कर सकते हूं इन के साहथ बिष्चण लोग ही है ये सारे हमारे विरादरी के लोग ही है तो ये जो है इनके साद आप partnership कर सकते हो इनके साद बिजनस कर सकते हो इनके अलावा किसी भी एरा गेरा नत्थु खेरा के साद आप नहीं कर सकते ये ICSI आपको बता रहा है तो विरादरी वर्ड का meaning समझ में आ चुक है ये मैंने आपको break up दिया दिया कि बिरादरी क्या है अब interesting part शुरू हो रहा है देखो थाम के बैठो क्लॉस बन कहता है भाई मेरे कि अपने बिरादरी के अलावा किसी और को किसी और को अपने ही नाम अपने ही नाम से अपने ही नाम से प्रैक्टिस करने नहीं देने वाला मैं अलाव कर रहा हूं तुमको प्रैक्टिस करने देने के लिए मेरे नाम से कैसे हो सकता है तुम तो CS भी नहीं हो तो बिरादरी में कौन-कौन आता है समझ में आ चुका है अच्छा ये वाला जो से प्रैक्टिस करने देने का नहीं ये क्लॉज वान कहता है क्या कहता है क्लॉज वान क्या कहता है फटाफट इंग्लिश वाले बाद में परेंगे हम लोग ये हिंदी वाले सबसे पहले परेंगे हिंदी वाला आप याद कर लो इंग्लिश वाला अपने आप लिख पाओगे ठीक है, अपने बिरादरी के अलावा, अपने बिरादरी के अलावा, बताओ ना, अपने बिरादरी के अलावा, किसी और को अपने नाम से प्रैक्टिस करने देने का नई, यह है, क्लॉस वन, ठीक है, क्लॉस टू कहता है, क्लॉस टू कहता है, क्लॉस टू कहता है, क्लॉस अपने बिरादरी के अलावा किसी से पैसा लेने का नहीं तो clause 1, 2 and 3 क्या कहता है? clause 1 क्या कहता है? फटा-फट रिपीट करो अपने बिरादरी के अलावा किसी और को अपने नाम से प्रैक्टिस करने देने का नहीं clause 2 कहता है अपने बिरादरी के अलावा किसी को पैसा देने का नहीं and clause 3 कहता है अपने बिरादरी के अलावा किसी से पैसा लेने का नहीं एक बार हम लोग interpretation कर लेंगे English से English में pays or allows or agrees to pay or allow directly or indirectly any share, commission or brokerage in the fees or profit of his professional business to any person other than the member of institute or a partner or a retired partner or legal or legal representative of deceased partner or member of any other professional body as may be prescribed or with such other person having such qualification as may be prescribed आपको examination में न ये पूरा पूरी लिखने का नहीं सुनो बात मैं आपको डरा नहीं रहा हूं मैं सची में फैक्ट बता रहा हूं सुनो examination में आच्छी वो बोल देंगे कि ये है केस अब बताओ क्या ये schedule 1 में आता है कौन से clause में आता है क्या इसके लिए punishment होगा की नहीं होगा आपको सिर्फ इतना याद रखना कि ये clause 2 में आता है की नहीं part 1 के clause 2 के schedule 1 में आता है की नहीं अगर आता है तब आप सिर्फ यही लिख दो कि हाँ जी यह जो Mr. Simran Mrs. Simran है इन्होंने जो है पैसा लिया है पैसा लिया है शेयर लिया है यह फिर कमिशन लिया है यह allowed नहीं है under section under what under what बताइए ना under schedule one part one clause one part one clause पताइए फटापर part one clause two समझ में आ चुका है यह आपको लिखना है आपको पूरा पूरी marks मिल जाएगा समझे समझे तो आपको याद कैसे रखना है याद तो ऐसे ही रखना है ना पैसा देने का नहीं पैसा लेने का नहीं simple बात पहली बात अपनी बिरादरी के अलावा किसी और को यंस्टुटूटूटूटूटू इसके एक exception भी है कि can accept or agree to accept from a member of such professional body यह जो professional body यहाँ पर बता रखा यह professional body यही है और कोई कुछ नहीं है यह यही है जो मैने यहां पर लिक के रखा है चीक है इन से ले सकते हो इनको दे सकते हो लेकिन इनके अलावा किसी और को नहीं ले सकते ले सकते तो examination में याद केसे रखना है आपको पता लग रहा है भाईया पहला clause तब यह अपने बिरादरी के अलावा किसी और को अपने नाम से practice करने देने का नहीं दूसरी clause repeat करो मेरे साथ अपने बिरादरी के अलावा किसी को पैसा देने का नहीं अपने बिरादरी के अलावा किसी पैसा लेने का नहीं ठीक है यह clause 3 तक हो चुका है अब जाएंगे clause 4 में 4 में बताएगी अपने बिरादरी के अलावा किसी के साथ partnership नहीं करने का नहीं अपने पिरादरी के अलावा किसी के साथ partnership करने का नहीं घौजब है ऊपनी बिरादरी के अलावा किसी के साथ partnership कने का नेए ये है go тожеश 4 देखो क्या लिखा है है क्लोस 4 में the Eco Venus into a partnership in or outside इंडिया विफ़ परसंट अधर दन प्रॉफेशनल ब्रैक्टिस प्रॉफेशनल ब्रैक्टिस लिखा यहां पर लिखेन ठाने का है अपने बिरादरी कि अललावा किसी के सात पार्टनर शीप करने का नहीं इए पॉर सास रोकी रखो वहास वॅभी हो जाएगा प्लम अपने अंप्लौई यह पर पाथनर के अलावा कि सिफे काम स्क्रीक रकने का नहीं इसका मतलब समझतों की अगर आप किसी से काम मांग रहे हो मांग रहे हो काम तो अपने अम्प्लॉई को बोल सकते हो कि भाई या वो वाला डील जो है मेरे को लाकर दे वो वाला टेंडर मेरे को लाकर दे या फिर उनके साथ मेरे को काम करना है उनसे बात करके दे ठीक है ना या अपने अम्प्लॉई को जरूर कर सकत नहीं कर सकते मतलब अगर यह किये आप तो यह तो मिसकंड़क्ट हो जाएगा प्रोफेशनल मिसकंड़क्ट हो जाएगा और हूँ इस नॉट ओपन टो कंपनी सेक्रेटरी नहीं प्रोफेशनल ठीक है सिंपल चीज यह इड्वर्टीजमेंट की उपर है सर्कुलर अड्वर्टीजमेंट परसनल कॉरिकेशन या इंतर्विू दे के काम सौलिसिट करने का नहीं काम सॉलिसिट करने का नहीं मतलब हाजी आप इंटर्व्यू नहीं दी सकते आप सर्कुलर पास नहीं कर सकते पेपर में लगा के सर्कुलर पास कर दिये हर जगे पे के यहीं सब्सक्राइब को नहीं कर सकते पर इंटर्विवियू के माधियम से काम सॉलिसिट करने का नहीं काम सॉलिसिट करने का नाई यह है क्लॉस 6 ठीक है फिर है क्लॉस 7 क्लॉस 7 में क्या बताया अपने प्रोफेशनल एटेंडमेंट को एड़टीज करने का नहीं अपने प्रोफेशनल एटेंडमेंट को प्रोफेशनल एटेंडमेंट बतलब जो आप CS बन चुके हैं, इसको advertise नहीं करने का, इसको advertise नहीं करने का कि मैं CS डश डश बन चुका हूँ CS and, you know, मैं हर जगे पे आप Facebook पे Twitter पे आप बोलते रहों कि मेरे पास काम लेकर आईए, मेरे पास काम लेकर आईए, ऐसे आप आप नहीं कर सकते, свое爵टीज नहीं कर सकते अपने professional attainment को और अपने designation के अलावा किसी दूसरे designation को use करने का नहीं अब CS ओCSE आपको लगाना होगा आप दूसरा designation नहीं लगा सकते ठीक है, अपने designation के अलावा किसी और designation को use करने का नहीं, या तो आप CS बन के काम कर सकते हो, या तो आप CA बन के काम सकते हो, या CA में बन के काम करो, जो भी काम करना है, एक होके करना परेगा, आपको आप तीनों काम एक साथ नहीं कर सकते, CS, CA, CA में तीनों का काम एक साथ नहीं कर सकते हैं, समझें, तो ये आप clause 7 में पर रहे हो, ठीक है, अगर लो यार एक CS है ठीक है एक CS है जो पहले एक client को देखता था ठीक है पहले client को देखता था अब वही client आपके पास आ रहा है काम लेकर तो आप सबसे पहले उस पुराने CS से बात करोगे without बात करके आप उसका position accept नहीं कर सकते ठीक है उसका position आप नहीं accept कर सकते without communicating with him और हर ठीक है पुराना CS से communicate ना करके position accept करने का नहीं उसका position accept करने का नहीं करने का नहीं मेरे clause 9 percentage के हिसाब से fees charge करने का नहीं percentage के हिसाब से fees charge करने का नहीं your fees shall be fixed ऐसा नहीं होना चाहिए कि turnover के ओपर 20% मेरा fees रहेगा ऐसा नहीं हो सकता percentage के हिसाब से आप नहीं मांग सकते आपको fixed rate लगाना होगा 2 करोर रुपए एक करोर रुपए एक लाक रुपए 25,000 रुपए जो भी होगा आपका fixed रहना होगा समझ में आ रहा है percentage के हिसाब से आप चार्ज नहीं कर सकते ये clause 9 है clause 10 क्या कहता है clause 10 कहता है अपने धंदा के अलावा कोई और धंदा करने का नहीं मतलब सुबा सबजी मंडी में सबजी बेच रहे हो शाम को CS ऐसा नहीं हो सकता भाई मेरे अपने धंदा के अलावा कोई और धंदा करने का नहीं अपने धंदा के अलावा कोई और धंदा करने का नहीं and clause 11 ICSI के मेंबर के अलावा अपने बिहाफ पे किसी और को साइन करवाने का नहीं ठीक है अपने बिहाफ पे किसी और को और से sign करवाने काना हई, मतलब तुम कौन हो तुम कौन हो तुम CS हो, ठीक है तुम को sign करना है यहाँ बेगी, लेकिन किसी कारण वर्तूम out of station हो, तुम sign नहीं कर सकते तो तुम किसी दूसरे बंदे से साइन करवा सकते हूँ, हाँ करवा सकते हूँ, लेकिन provided that he or she shall be a CS, तो ICS है कि member के अलावा अपने बिहाफ पे किसी और से sign करवाने का नाई अब revision करेंगे हम लोग, ठीक है इसको revise करेंगे हम लोग अच्छे से फटा फट, फटा फट कलने के attention मत दो, clause 1, clause 1 क्या कहता है, sir मैं बताता हूँ, मैं आपको clause 1 कहता है कि, clause 1 कहता है, अपने बिरादरी के अलावा किसी और को अपने नाम से practice करने का नहीं, करने देने का नहीं, clause 2 clause 2 कहता है, अपने बिरादरी के अलावा किसी और को पैसा देने का नहीं क्लॉस 3 कहता है अपने विरादरी के अलावा किसी से पैसा लेने का नहीं क्लॉस 4 कहता है अपना विरादरी के अलावा किसी के साथ partnership करने का नहीं अबन दुकान वाला के साथ partnership नहीं करने का अपने employee या फिर partner के अलावा किसी से काम secure करने का नहीं, हाँ जी circular advertisement, personal communication या interview के माधियम से काम solicit नहीं करने का फिर अपने professional attainment को advertise करने का नहीं, अपने designation के अलावा किसी और designation को यूज करने का नहीं, पुराने CSA कॉम्मुनिकेट ना करके position accept करने का नहीं, लास्ट में है percentage के हिजाब से fees charge करने का नहीं, अपने धंदा के अलावा कोई और धंदा करने का नहीं, and ICSA के member के अलावा अपने बिहाफ पे किसी और से sign करवाने का नहीं रे बाबा, नहीं, समझे ना, तो यह अब याद कर पाओगे, इस से better तो भई है, मैं बता रहा हूँ, भगवान विश्नु भी आ के आपको याद नहीं करवा सकता, सच्ची में कह रहा हूँ, I'm a very very good विश्नु भग्त, ठीक है, लेकिन, you know, नहीं करवा सकते, ठीक है, अच्छा, नंबर टू, नंबर टू में क्या है, बताइए, भॉस बन, नंबर टू में क्या है, यह नहीं पढ़ने से भी चलेगा, क्योंकि, यह जो क्लॉस बन है, यह क्लॉस टू का पार्ट बन ही है, ठीक है, अगर पैसा लेने का बारे में पूछ लेना तो आप दोनों मैंशन कर सकते हैं पार्ट वन टूर्ट तो यह आपको इसी प्रकार से याद रख लेना है पार्ट थू का पार्ट थी का मैं आपको बताता हो महिया इसमें से पहला क्लॉज यह कहता है कि अगर आप FCS नहीं हो ठीक है कहा गया अगर आप FCS नहीं हो तो FCS acting करने का नहीं ठीक है FCS नहीं हो तो आप FCS का acting करने का नहीं FCS का मतलब हो तो है fellow of the institute fellow of the institute कब बनते हो बता है पात साल जब आप FCS गजालोगे तब जागे आप बनोगे fellow of the institute ठीक है तो FCS नहीं हो तो FCS अबने आपको FCS बोलने का नहीं पार्ट 2 में है इंस्टट्यूट ने जो ggakशेशान माँगा है वो देने का ऌ इंस्ट्यूट ने जो जानकारी माँगा वो देने का चुपाने का नहीं देने का नहीं तो तो यह तीन चीज जो है आप याद कर लोगे ठीक है पार्ट थ्री में एक बस्ती नौट देखो not being a fellow of the institute acts as a fellow of the institute तूसरा है does not supply the information called by ICSI while inviting work from other CS give false information ये यादटना देखो फैलो सी एस को यहां पर ये एक चीज आड़ कर लो फैलो सी एस को गलत जानकारी देने का नहीं ठीक है मतलब आप इन्वाइड कर रहे हो for some work ठीक है मतलब मेरे को काम चाहिए आप अपने फैलो सी एस को बोल रहे हो तो उसको गलत जानकारी देने का नहीं कम से कम ठीक है लास देखो पार्ट फोर में बताया है कोट ने कोट ने देखो ना क्या बताया कोट ने maximum 6 मेहने का सजा सुना दिया है तो अगर आपको 6 मेहने का maximum सजा सुना दिया है कोट ने तो ICSI से अलग से आपको ढाटेगा ठीक है ICSI से अलग से आपको ढाटने वाला है कोट तो ढाटेगा ढाटेगा ICSI अलग से ढाटेगा examination में नंबर कम मिलता है तो teacher ढाटता है न वो तो कोट ढाटेगा लेकिन पापा तो फिर से ढाटेंगे घर में आके पपा एंड मम्मी जनम दाता है तो ICSI क्या है जनम दाता है वो भी टाटेंगे आपको तो अंडर पार्ट फोर क्लॉस बान ये आपका दिक्कत हो जाएगा अगर आपको छे मैने का जेल हो चुका है फोर इनी ओफेंस आपने किया हो क्लॉस 2 में है आइसीएस्य को बदनाम करने का नहीं ये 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 दो हो चुका है ये दो हो चुक है अब शडू टू शुरू होने वाला यहां से श्यू धूल टू शुरू हो होली है ठीक है पार्ट 4 हो चुका है πाट टू 3 4 हम लोगं कम्प्लीट कर लिया है पार्ट 1,2,3,4 यहां पर 1 में 11, 2 में 2, 3 में 3, 4 में 2 क्लॉसे हम लोग नहीं कम्पलीट कर रखा है अब हम जाएंगे श्यडियूल 1 में जो कि 10 क्लॉसे देखेंगे 2 में 4 क्लॉसे देखेंगे 3 में 1 क्लॉसे देखेंगे एक चीज में बता दू लेकिन वाट लग जाएगा अगर आपको माक्स हाथ से चला जाएगा दस है आपको टफ लग रागा होगा लेकिन मैं बहुत इजी फॉर्मेंट में आपको उता दूँगा प्रोटेंशन नत लीजेगा ठीक है देखो शुरू कर रहे है बाई मेरे शीडूल टू अच्छा शीडूल टू पता लग रहा है ना बही है कि इसमें थोड़ा जादा ही आपको सुना दिया जाएगा क्योंकि थोड़ा डिफिकल्ट है हाजी थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रीम लेवल का आपको यहां पर एरप्रेमेंट मिल सकता है या तो आपका ना पर्मोनेंट्ली हटाया दिया जा सकता है तो यह सारा चीज तो हो जी है है ना बाइ मेरे करने का नहीं अगर ऑडिट नहीं हुआ है तो आप साइन मत कर दो आपको सेक्रेटरियल ओडिट करना होगा उसके बाद जाके न आप साइन करोगे विदाओ और अडिट का ना परके सीदा साइन करके दे दिया तो ऐसा करने का नहीं सीरियस क्रहिम है क्लाउज 3 भविश्यवानी करने का नहीं भाई भविश्यवानी करने का नहीं मतलब वाउच फॉरन accuracy of accuracy of the forecast मतला वो forecast प्रिडिक्ट कर रहा है भविश्यवानी कर रहा है ऐसा करने का नहीं अपने client को भविश्यवानी करके बंद बताना कुछ भी तो भविश्यवानी करने का नहीं clause 4 substantial interest वाले report पे opinion देने का नहीं मतला जहां पे आपका substantial interest है कोई ऐसा आपके पास file आ चुका है जहां पे आपका interest है तो आप आपका अगर interest है आप biased हो जाओगे उस file के towards है ना तो अगर आप biased हो जाओगे you are not being a proper company secretary तो अपने ही interest के report पे opinion देने का नहीं ठीक है you can't given any opinion clause 5 में है material fact disclose करने का करने से fail होने का नहीं मतलब fails to report material fact known to him अगर आप से कोई भी किसी प्रकार का material fact पूछा जाए ICSI से तो आप उसको disclose करना होगा fail मत हो जाना disclose करने से तो material fact disclose करने का fail होने का नहीं ठीक है clause 5 clause 6 में है material misstatement को report करने से fail होने का नहीं material misstatement कुछ आपके नजर में आया है जो materially misstatement हुआ है तो उसको report करने का चुपाने का नहीं ठीक है clause 7 में है due diligence करने से चूकने का नहीं you can't miss the opportunity of doing a due diligence तो due diligence करने से चूकने का नहीं मतलब grossly negligent करने का नहीं glossly negligent होने का नहीं ठीक है clause 7 है clause 8 है बिना sufficient information के opinion देने का नहीं सीधी बात clause 8 है बिना sufficient information के opinion देने का नहीं पहला हम लोगों ने जो clause पर आए उपर में देखो clause 4 इसमें जहापे आपका substantial interest था वहाँ पर आप अपना opinion नहीं दे सकते और अब जो हम लोग पर रहे है clause 8 वहाँ substantial information ही नहीं है आपके पास sufficient information नहीं है तो आप कैसे यहाँ पर comment कर सकते हो तो आप opinion मत देना clause 8 में clause 9 में secretarial practice apply करने से भूलने का नहीं तो आपका जो secretarial standard है secretarial practice है वह आपको apply करना होगा उससे भूलने का नहीं ठीक है clause 10 last है client का पैसा misuse करने का नहीं या फिर client का पैसा अपने बाशा में बोले तो मारने का नहीं client का पैसा मारने का नहीं client का पैसा misuse करने का नहीं ठीक है यह समझ में आ चुक है sir कोई दिक्कत दोले बात नहीं बहुल फिर बताइए sir फिर है clause 2 यह जादा नहीं है यहां पर है चार clauses एक दो तीन चार एंड पार्ट थ्री में है एक ही clause तो चार clauses फटाफट कर लेंगे पार्ट टू में चार clauses आ रहे है यहीं पर देखो फटाफट क्या है CS act contravence करने का नहीं एंप्लॉई होके confidentiality breach करने का नहीं clause 2 clause 3 में institute को false information देने का नहीं clause 4 में client का पैसा मानने करने और यहां पर भी है client का पैसा मिस यूज करने का नहीं मतलब एक तो आप ने मिसयूज किया वो आरग चीज होता है misuse करना and client काシルクा मानने का it's like you have you know पैसा जो आपको मिला है client से वो आपने मान रखा है असा नहीं गोने पार्ट 3 श्रीडूल वन में देखा है वह एकसीडिंग नहीं है वह अप्टू 6 मंथ है अगर आपको अप्टू 6 मंथ का हुआ है तो या दिक्कत हो जाएगा उससे ज्ञाधा हुआ है दस साल का तो या बाट श्रीडूल 2 में आएगा आपका क्राइम ठीक है यह हो चुका है अपना काफी है यह काफी है यह नोट्स में अवेलेवल करवा दूंगा यह बलो अब लोग नेक्स चाप्टर में जाएंगे जो की है मेगा फांस यह नोट्स मैंने लिखके रखा है यह मैं आपको अवेलेवल करवा दूंगा तो आपको टेंशन लेने का नहीं है ठीक है ओके तो जो next chapter होगा वो है mega firms mega firms mega firms के मैंने यहापे notes और important points वो है वो मैंने highlight करके रखा है आप सिर्फ यही पर के जाओ that will be more than sufficient for you to understand and score the highest marks ठेक है सबसे पहला topic है mega firm है क्या चीज़ सर्थ यह बता दीजे mega firm है क्या चीज multi-disciplinary firm or mega firms what are they देखो यहाँ पर बताया कि mega firms can be described as a partnership firm with more than 25 partners a firm which provides core professional service along with ancillary of services with equal competence under one roof is a multi-disciplinary firm मतलब पकलो CA CS CMA तीनो एक firm के under आचुके है ठीक है तो बेटर है ना भाई मेरे किसी एक client को कर सिए का जरुवत था तो इसी firm में आने से चल जाएगा CS का जरुवत है तो इसी firm में आने से चल जाएगा तो उस प्रकार के firms को हम लोग कहते हैं multi-disciplinary firms for example company and corporate law is core knowledge for company secretary however they can acquire expertise in any other areas like direct and indirect taxation, labor law economics law etc and they may be in position to provide a single window business solution maybe to provide a single window business solution मतला एक बुरूफ के अंदर सब प्रकार के solutions आपको मिल जाएंगे ठीक है तो इस प्रकार का चीज है company secretary भी यह उनका तो core है corporate law है ना उसके अलावा वो लोग बाकी service भी देख सकते हैं जैसे की direct and indirect taxation का ग्यान labor law का ग्यान ठीक है economic law etc यह सारे and not just this आप बाकी लोगों से मिलके भी आप बना सकते हैं मिलके भी मेगा फ़र्म बन सकता है ठीक है वाट अधी प्री रिक्विजिट्स ओफ एमडी एफ यह मल्टिडिस्प्लिनी फ़र्म यह जो है ना यह पूछा गया है ठीक है तो मैं फिर से बता दूँ अच्छे से कर ले ना यह बोले कि एमडी एफ जॉइन कोलाबरेटर वेंचर अमोंग इंडिपेंडेंडेंट इंडिविजिट्स देर्फर एवर्री वन इस विशिंग तो जॉइन हैं शूइंड अंडिस्टैंड दाट सब जो इंपॉर्टेंट पॉलिसी होंगे सब मिलके वोट करेंगे उसके उपर फिनाइंशल डिसिप्रेंट इसमस्ट फाउंडर पार्टनर शैल भी इवन इक्वल स्टेटस ठीक है इंकम अफ दे फर्म शैल बी इस एक राजा है एक राजा है आपको दिखाना होगा सब सभी लोग इक्वल है तो यहां से कोई भी एक भी अगर आप फॉल नहीं कर रहे हो न तो आपका पूरा मल्टी इसमिली फर्म जो है तहस नहस होके चूर चूर हो जाएगा चीक है तो यह सारे आपके रह जाएंगे बैनिफिट जो आपको लर्न कर लेंगे है तो यह सारे आपके याद कर लेने होंगे तो यह सारे आपके याद कर लेने होंगे में जो बिजनेस जो है उसमें जो भी छीजे लगते ना यहां पर सीव नुसे में ठीक है तो आप उस प्रकार सी मैजिन कर सकते हो है ना चलो इसमें में जोए यह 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 रेविणीड कैसे शेयर करते है तो सीधे बात है कि देखो अध्यू और अच्छे से partner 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 do you want a partner partner bringing new clients shall be given referral or induction say share says at the rate of 15% of the fees settled and received it can be for the first year or for given number of years मतलब अगर आप नहीग नहीग लाओगे बताओ ना clients लाओगे तो उसके उपर गया उपर बी income होगा 15% आपको मिल जाएगा ठीक है certain percentage of fees says 15% shall be retained in business in common pool for meeting expenses 15% का जो भी आपका कमाई होगा total सारे partners का वो हम लोग business में store करके रखेंगे so the business का expense हम लोग क्योर कर पाए 70% of the fees shall be given to the partner or partners who actually work on the assignment when more than one partners are involved in this assignment there can be determined based on respective role for example मैं एक CS है for example एक CA है उसने हमारे firm में काम लाया ठीक है वो मेरा पार्टनरी है तो उसने लाया है एक काम जो कि मेरे को करना है तो मेरे को 70% तो मील ही जाएगा पूरा पूरा ठीक है बाकी 50% 15% उसको उसने काम लाया तो उसको 15% दे देंगे 15% हम रख लेंगे बिजनेस के लिए तो इस प्रकार से 100 हो जाएगा राइट 100 हो रहा है न 70 यहां पर 50 15 और यहां पर 15 कितना हो रहा है हाँ जी 100 हो चुका है तो यह है बात at the year at the year ending after meeting expenses result profit should be shared in proportion of contribution of individual in the gross earning net profit to year कतम होने के बाद proportionally हम लोग divided कर लेंगे जो भी profit बच जाएगा internally different verticals can be created and surplus generated by each one can be assessed as an independent cost center ठीक है तो हम लोग जो भी तो यह इतना आप याद रखो this is more than sufficient यह आप याद रख लो यहां पर बोले कि देखो कोई भी particular हम लोग देखो काम कर रहे है ना तो उसमें surplus अगर generate हो रहा है ठीक है surplus अगर generate हो रहा है surplus create हो रहा है surplus cost हो रहा है तो हम लोग उसको इन्डिविजलबी समहल सकते हैं अगर इन्ड ऒश्ञ एक्स्टर जा रहा है तो इसको इन्डेविजलबी समहल सकते तो यह इंटरिल्छ इंटर्नलएडिफृरंट बैडिकल्स ऐ स्थीनि सब्सक्राइब। देखो यह business within और outside India भी पूछा जाता है ठीक है अच्छा questions asked often, यह read रहेगा, ठीक है, यह read रहेगा, revision है, लेकिन कुछ तो चीज़े हैं जो आपको read करने के लिए मैं बोलूँगा, है ना, यह मैंने class में भी नहीं करवाया है, क्योंकि यह read है, कि how many partners LLP of practicing company secretary can have, ठीक है, how many partners LLP of practicing professional can have, are there any restrictions on sharing fairs with members, non-members of ICSI, how many partners a PCS partnership firm can have, can there be a partnership firm in between CACS, CW and advocate, यह पूछा के, common questions जो है, यह आप एक बार read कर लेना है, बोले, as per section 37.1, क्या बोले, as per section 37.1, of a company secretary act, 1980, where a company secretary in practice or a firm of such company secretary has more than one office in India, each one of such offices must be in separate charges of members of the institute, ठीक है, application for opening a branch office without a member in the separate charge at place where there are few or no company secretary in practice are decided by the council on the merit of each case subject to the following condition, the branch office shall have an independent office and not in the office of some other professional, one of the partner of the firm shall attend the branch office at least 100 days in financial year, however, if a candidate who has passed intermediate examination of the institute, also management, apprenticeship, training or has passed the final examination of the institute is posted to the same branch office, one of the partners of the firm shall attend the branch office at least 60 days in the financial year, मतलब मैं समझाता हूँ, बहुत ही short cut में से मैं समझा देता हूँ, यहाँ पर फटा फटा भाई मेरे देखो अच्छे से अगर आपका office है, ठीक है, इस office के बहुत सारे branches है बहुत सारे branches है, कश्मीर से कनिया कुमारी तक branches है, तो आपको हर एक office में एक company secretary बिठाना होगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं समझ में आ चुक है, सर कश्मीर में company secretary बहुत कम है, क्या किया जाए, तो देखो सुनो, अगर ऐसा है, तो आप किसी दूसरे इंसान को बिठा रहे हो, ठीक है, दूसरे इंसान को बिठा रहे हो, any other person, उसको अगर बिठा रहे हो, तो आपको council से पहले permission लेना होगा, council ने permission दे दिया, तो बिठा सकते हो, कोई problem वाली बात नहीं, लेकिन, दो चोईस है आपके बास किसी दूसरे इंसान को बिठा रहे हो या फिर किसी ऐसे इंसान को बिठा रहे हो जिन्होंने कम से कम intermediate plus training complete कर रखा हो CS का intermediate plus training complete कर रखा हो अगर ऐसे इंसान को बिठा सकते हो या फिर किसी दूसरे इंसान को ही कुछ दूसरी इंसान को आपने तो जो इस office कांच पांठेस हैं ना किसी मैंसे कोई एक partner कम से कम साल में सौ दिन दो करना होगा इन branch office को सो दिन आपको विजिट करना होगा in branch office where there is any other person और जिन होने पकल लो intermediate clear कर रखा हो प्लस training भी complete कर रखा हो तो उनको कम से कम उनको भी जाना है इस partner को जाना है इस branch office में भी उनको विजिट करना है लेकिन उसमें 60 days करना होगा 100 दिन नहीं करना होगा 60 days और यहाँ पर 100 days समझ में आ चुका है कोई दिक्केद्वरी बात नहीं बवाल इतना ही याद रखो आप और एक चीज अगर यह जो permission होगा ना जो council देखा है वो 2 साल के लिए valid रहेगा ठीक है इतना ही है भाई मेरे इससे जादा और कुछ नहीं है बाकी जो है it is very easy megafarms complete हो चुका है megafarms में कुछ है ही नहीं examination में आएगा question तो megafarms और उसमें से आएगा ठीक है और एक है जो कि है secretarial standard जो यह है मैं आपको दिखा दें तो फटा फट यह secretarial standard board जो कि है chapter 22 यह मैं फिर से बता दूँ students को इसमें से पणने का कोई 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 जरूरत नहीं है थोरा बहुत read अगर आपको करना चाहते हो आप कर सकते हो कोई problem नहीं है जैसे कि functions क्या है ठीक है यह normally read कर सकते हो ऐसा कुछ मतलब जान लगाकर कुछ पणने का जरूरत नहीं यहां से क्यों मैं आपको बता दूँ जो कुछ भी secretarial standard में है वो मैंने already हमारे video lectures में complete कर रखा है मतलब सेम चीज है board meeting conduct करने का procedure सेम सेम चीज है जो आपको यहां पे मिलेगा जो हम लोग ने already कर रखा है तो secretarial standard अलग से पनने का कोई जरूरत नहीं हो कभी भी जिन्दगी में you don't have to study secretarial standard अलग से secretarial standard हमेशा आपके notes के साथ ही पनना होगा और जो मैंने video lectures दे रखा है वहां पे मैंने secretarial standard गुसा गुसा के जहां पे नेसेसरी है वहां पे मैंने बता रखा है तो यह अलग से परने वाला चीज नहीं है यह same जीज है अप्लिकिवलेटिव मीटिंग अफ कमिनिटीज क्या क्या कमिटी चाहिए audit कमिटी नौमेशन अमिशन कमिटी CSR कमिटी स्टेकोडर रिलेशन शीप कमिटी टीक है डेफिनिशन वगेर तो यह सारे यहां से पढ़ने का कोई कोई जरुरत नहीं है मैं फिर से बता रहा हूं भाई मेरे अपना जो लीगल फ्रेमवर्क है इसार दी मोस्ट इंपॉर्टन जाप्टर जिसमें से क्वेशन बनता है इंहीं से बनता है तो आपको यही कल लेना है बाकी आप कोई भी किसी भी प्रकार का जमेला में मत जाना ठीक है जितना मैं नोट्स प्रोवाइट कर दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में वो करके जाओ तैस्ट इस मोर दैन सफीशेंट और कुछ अलग से नहीं चाहिए होगा आपको ठीक है तैंक यो खू मुझ आपको वर्यवाइड को अवर्यों एड की लेंड आपको एंड चाहिए